नमस्कार दोस्तों मौसम विबाग को लेकर अभी अभी की सबसे बड़ी खबर भेंकर चक्रवाती तूफान को लेकर आ रही है जी हाँ सात्यों बता दे एक और देश के कई राज्यों में ताबर तोड मूसला धार बारिश के साथ आंधी चल रही है वही सात्यों बता दे कि अभी अभी भेंकर चक्रवाती तूफान आया है जिसकी वज़े से दोस्तों बता दे लगबग डेड़ सो लोग फासे हुए हैं और छे की दर्दनाक मौत हो गई है आईए जान लेते हैं संपूर्ण जानकरी दोस्तों लगातार क्यों आ रहे हैं भेंकर भूकम पे कभी हिमसकलन कभी चक्रवाती तूफान तो दोस्तों अब देश के कई राज्यों में बीमोसम बारिस आंधी तूफान और ओलवरेश्टी चल रही है जिससे किसान भाई भी चिंतित है वहीं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है दोस्तों पूर्वी सिक्किम के नाथुलासी दोस्तों बता देगी यहां पर जो तसो मगो जील है इसके पास एक बरफीला तूफान आया है इसमें 80 से ज़्यादा लोगों के फशे होने की अभी अभी आसंका है वहीं 6 लोगों की मौत भी हो गई है राहत और बचाव कारे लगातार जारी है दोस्तों बता देगी यह जो तूफान है यह जो एवलांच है पंदरवे माइल पर आया है यह काफी famous tourist place है इस्थानिय लोगों के अनुसार यहां अचानक एवलांच आया इसके बाद बरफ में कई लोग दोस्तों फश गई बरफ में फशे लोगों को बाहर निकालने का काम लगातार जारी है एवलांच की वज़े से 20 लोगों के घायल होने की भी खबर सामनी आई ह मरने वालों में 4 पुरुस एक महिला और एक बच्चा सामिल है एवलांच के बाद घायलों को पास के आर्मी होस्पिटल में ले जाया गया है जहां 6 लोगों की दरनाक मोत हो गई है जानकारी के अनुसार ये हादसा आज दोपहर 12 बज कर 20 मिनट पर हुआ है दोस्तों इस व अथुला है यहां पर तसो मगो जील है इसके पास यह बड़ा एवलांच यानि की चक्रवाती तूफान आया है जिसके कारण दोस्तों 6 लोगों की दर्दरांग मोत हो गई है वहीं 80 से जादा लोग यहां पर फसे हुए हैं बताते दोस्तों 1500 के लगबक जो लोग हैं वो घ कुकंब के जटके लग रहे हैं कभी चक्रवाती तूफान कभी वज्रपात कभी बेमोसम बारिस आंदी तूफान की वज़े से किसान भाई भी चिंतित नजर आ रहे हैं मोसम से जोड़ी हर अपडेट चैनल पर मिलती रहेगी चैनल अभी ही सब्सक्राइब कर ले और बैल एकन प्रेस जरूर कर ले साथ ही आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कोमेंट बॉक्स में हमें अवेस्य बता कर जाएं धन्यवाद दूस्तू जै हिंद जै भारत वंदी मातरम